नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शर्मा अंग्रीश आपका स्वागत करता हूं The Legal Chamber में। अब दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम विल और वसीयत से जुड़ी साल 2024 की काफी बड़ी judgement आप लोगों के लिए यहां पर लेकर आए। देखिए दोस्तों, अक्सर देखने और सुनने को कई बार मिलता है कि एक व्यक्ति विल और वसीयत के माध्यम से अपना नाम नामांतरण में चढ़वा लेता है, मतलब कि वो विल वसीयत का इस्तेमाल करते हुए संपत्ति के अंदर अपना दाखिल खारिज या Mutation करवा लेता है, और इसी बीच बाकी पारिवारिक सदस्य या कोई थर्ड पर्सन उठकर यही बोलता है कि हमें तो इस चीज की जानकारी थी ही नहीं, हमारे सामने कभी कोई विल वसीयत लाई ही नहीं गई। इसके बावजूद भी उन्होंने अपना नाम Mutation में चढ़वा लिया और फिर उन लोगों को लगने लगता है कि अब उनके हाथों से सब कुछ चला गया। पर मैं अगर आपको बोलूं कि Mutation, दाखिल खारिज, अगर एक व्यक्ति इसके अंदर अपना नाम चढ़वा कर बैठा है तब भी हम उसको मालिकाना हक वहां पर नहीं देंगे। और अगर ऐसे केस में विल वसीयत को लेकर कोई आपत्ति आ रही है तो हमारा सिविल कोर्ट ही तय करेगा कि आखिरकार किसको मालिकाना हक दिया जाए या किसको ना दिया जाए। यहां पर केवल Mutation, दाखिल खारिज में नाम चढ़वा लेने से कोई भी उस संपत्ति का मालिक नहीं हो जाएगा। इसके अलावा कई बार यह भी देखा जाता है कि कोई व्यक्ति झूठी विल वसीयत तैयार करा लेता है और जब विल वसीयत झूठी तैयार करा लेता है तो बाद में यह माना जाता है कि यह तो सिविल नेचर का केस है, मतलब कि कोर्ट तय करेगा किसका मालिकाना हक है और किसका मालिकाना हक नहीं है। पर जो उसने वो झूठी वसीयत तैयार की उसके बिहाफ से कोई भी क्रिमिनल केस उसके ऊपर नहीं होता। कारण, क्योंकि सिविल नेचर का यह केस बताकर क्रिमिनल केस करने के लिए मना कर दिया जाता है। अब हम मैं आज आपको साल 2024 की दो बड़ी महत्वपूर्ण चीज क्लियर करूंगा जहां पर विल वसीयत से रिलेटेड काफी बड़ी चीजें क्लियर की गई है। तो आज की वीडियो आप लोगों को देखना काफी ज्यादा अनिवार्य है दोस्तों। अब दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है, अगर आप लोगों को हमारी तरफ से किए गए एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, तो मेरा आप लोगों से अनुरोध है इस वीडियो को आप लाइक जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और अपना वैल्यूएबल comment comment सेक्शन में जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, अब आज की इस वीडियो को हम ज्यादा लंबा ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों, सबसे पहले वीडियो की स्टार्टिंग में हम आपको क्लियर कर दें कि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं विल और वसीयत के बारे में।
इसके बाद एक विल wasiyat बनाते समय कौन कौन सी चीजें ध्यान देना अनिवार्य है वो मैं आपको बताऊंगा। और साल 2024 की दो जो बड़ी महत्वपूर्ण judgement आई है वो इसके बाद मैं आपको क्लियर करूंगा। देखिए दोस्तों, विल और wasiyat ये एक ऐसा दस्तावेज है जो हमें Indian succession act section 2 sub clause H के अंदर डिफाइन किया गया है। बेसिकली इसको टेस्टामेंट्री दस्तावेज डॉक्यूमेंट बोला जाता है। अगर एक व्यक्ति अपने जीते जी अपनी उस संपत्ति का विभाजन अपनी इच्छा अनुसार करना चाहता है, किंतु वह चाहता है कि जब उसका देहांत हो जाए केवल उसी के बाद उसकी वो संपत्ति आगे उसी तरीके से विभाजित हो जैसे उसका मन कर रहा है, तो वह अपनी इच्छा अनुसार एक दस्तावेज तैयार करता है जिसको बोला जाता है विल या फिर wasiyatnama. अब will wasiyatnama की सबसे खास बात यह है कि अगर आप हमारा रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 का सेक्शन 18 देखें तो वो बताता है कि इस दस्तावेज को रजिस्टर करवाना मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है। आप चाहें तो नोटरी करा ले या फिर इसको नोटरी भी मत कराएं। बस ध्यान देने वाली बात है, अगर आप सेक्शन 63 इंडियन सक्सेशन एक्ट देखें कि दो गवाहों के यानी कि दो विटनेस के साइन होना अनिवार्य है। उस wasiyat पर अपना वसीयतकर्ता साइन कर दे, उसके बाद दो गवाह साइन कर दे, तो यह मान लिया जाएगा कि wasiyat को वैलिड तरीके से तैयार किया गया है। और यह भी ध्यान दें कि अगर कल को उस will wasiyat को कोर्ट में चैलेंज भी किया जाता है तो जो ये दो विटनेस थे, दोनों गवाह थे, इनमें से किसी एक को ही कोर्ट में बुलाकर एग्जामिन करके कोर्ट यह तय करता है कि wasiyat क्या जेन्युइन है या धोखाधड़ी से बनवाई गई है। तो यहां से आप समझ ही गए कि दोनों विटनेस कितना अहम रोल प्ले करते हैं एक will wasiyat के अंदर। इसके अलावा ऐसा जरूरी नहीं है कि will wasiyat को बनाने के लिए कोई स्टैंप पेपर होना ही अनिवार्य है, एक कोरे कागज पर भी विल बनाई जा सकती है। बट अगेन मैं बार बार बोल रहा हूं कि दो विटनेस के साइन होना अनिवार्य है। अब कई बार लोग सोचते हैं कि सर एक से ज्यादा विल है, कौन सी विल जेन्युइन है? तो अगर एक से ज्यादा विल है और कोर्ट में विवाद है तो यह हमारा सिविल कोर्ट ही तय करता है कि कौन सी विल जेन्युइन है और कौन सी नहीं है। फिर भी जो विल सबसे आखिर में बनाई गई है वसीयतकर्ता की तरफ से कानून के रूप में, उसको सबसे ज्यादा महत्वता दी जाती है। तो ये कुछ बेसिक चीज थी जो will wasiyat और कानूनी प्रावधान यानी कि प्रोविजन के तहत मैं आपको क्लियर करके देना चाहता था। अब हम बढ़ते हैं अपनी साल 2024 की कुछ लेटेस्ट और महत्वपूर्ण judgement के बारे में। एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दें। सबसे पहले मैं डिस्प्ले पर दिखाकर आपको केस टाइटल क्लियर कर देता हूं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, डिस्प्ले पर देखिएगा, केस टाइटल है शंकर सिंह वर्मा एंड अदर्स, जो प्रेजेंट केस में पिटिशनर है, versus state of Himachal Pradesh and another, जो प्रेजेंट केस में रिस्पोंडेंट है। ध्यान दीजिएगा, इसका डेट ऑफ डिसीजन यानी कि judgement की डेट है 19 जुलाई साल 2024। जो मैंने आपको बोला था बिल्कुल लेटेस्ट judgement 2024 की आप लोगों के लिए लेकर आया। अब प्रेजेंट केस में दोस्तों क्या हुआ, एक व्यक्ति ने wasiyat के आधार पर संपत्ति के रिकॉर्ड्स में अपना नाम चढ़वा लिया, जो आमतौर देखने को भी मिलता है। एक व्यक्ति जिसके नाम पर wasiyat होती है, कई बार चालाकी से बिना बाकी लोगों को इन्फॉर्म किए अपना नाम Mutation के अंदर चढ़वा लेता है, दाखिल खारिज में चढ़वा लेता है। अब ऐसी स्थिति में बाकी लोग ये समझते हैं कि उनके पास wasiyat भी है, उनका नाम जमीनों के रिकॉर्ड्स में भी आ गया, अब हम यहां पर कुछ नहीं कर सकते। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं, ऑनरेबल Supreme Court पहले भी कह चुका है, जैसे कि सूरज भान वर्सेस फाइनेंशियल कमिश्नर काफी बड़ी judgement थी कि Mutation, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स, इन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर किसी को भी मालिक नहीं माना जा सकता। यानी कि अगर कोई जमाबंदी, Mutation रिकॉर्ड, रेवेन्यू, दाखिल खारिज इसमें नाम चढ़वाकर यह बोलता है कि मैं मालिक हूं, तो उसको इन दस्तावेजों के आधार पर मालिक नहीं माना जाता, क्योंकि ये केवल फिस्कल पर्पस के लिए और टैक्स कलेक्शन के पर्पस के लिए डॉक्यूमेंट्स माने गए। प्रेजेंट केस में भी यही हुआ, एक व्यक्ति ने will wasiyat का इस्तेमाल करते हुए डॉक्यूमेंट्स में अपना नाम चढ़वा लिया और उसके बाद वो बोल रहा है कि मैं अब इसका मालिक हूं, जबकि दूसरी पार्टी का कहना है कि वो will wasiyat फर्जी है और अगर वो will wasiyat फर्जी है, फ्रॉड है, तो उसके आधार पर उसका नाम वहां पर नहीं आना चाहिए। पर उस व्यक्ति का कहना है कि अब तो मेरा नाम एक बार अगर Mutation में आ गया तो उसके आधार पर मैं मालिक बन जाता हूं। यहां पर यह मैटर पहले सिविल कोर्ट में गया, बाद में अपील होता हुआ ऑनरेबल हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के सामने यह मैटर आया है। अब ध्यान दे डिस्प्ले पर देखकर कि आखिरकार ऑनरेबल हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने यहां पर क्या क्लियर किया। देखिएगा दोस्तों डिस्प्ले पर देखिएगा, ऑनरेबल हिमाचल प्रदेश ने कहा कि अगर कोई रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में एंट्रीज करा लेता है, जैसे कि Mutation, दाखिल खारिज या जमाबंदी, तो उससे हम किसी के फेवर में ओनरशिप या टाइटल नहीं डिक्लेयर कर सकते। अगर ऐसा है तो उन एंट्रीज को केवल फिस्कल पर्पस के लिए यानी कि रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को पे कराने के लिए माना जाएगा। इसके अलावा ऑनरेबल हाई कोर्ट ने यह भी क्लियर किया कि देखिए भाई, अगर प्रॉपर्टी के मालिकाना हक को लेकर, ओनरशिप ऑफ टाइटल को लेकर विवाद है, अगर वो स्पेशली will wasiyat के दस्तावेजों को लेकर विवाद है, तो ये केवल और केवल हमारा कंपिटेंट सिविल कोर्ट ही वहां पर डिसाइड करेगा कि क्या वहां पर उस विल के आधार पर उसको मालिक माना जाएगा या फिर नहीं माना जाएगा। यानी कि will wasiyat के आधार पर Mutation दाखिल खारिज करा लेने से कोई भी मालिक नहीं कहलाएगा। और अगर इस पर कोई विवाद होता है, कोई इस पर ऑब्जेक्शन क्रिएट करता है, तो सिविल कोर्ट को ही पूरी पावर है कि वो डिसाइड करे कि will wasiyat ये जेन्युइन है या फिर नहीं है। तो अगर एक व्यक्ति will wasiyat के आधार पर अपना नाम रिकॉर्ड्स में चढ़ाकर यह सोच रहा है कि मैं तो मालिक बन गया, तो यह चीज आपके लिए काफी फायदेमंद है कि अगर उसने फ्रॉड, धोखाधड़ी करके कोई will wasiyat तैयार की है, तो ये रेलिवेंट judgement आप लोगों के लिए वहां पर काफी ज्यादा लाभदायक साबित होगी। इसके अलावा अब लोगों का कहना है कि सर हमारे साथ तो धोखाधड़ी हुई है, हम सिविल केस करके will wasiyat को कैंसिल करा लेंगे, बड़ा इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। पर जिस इंसान ने धोखाधड़ी करी कानून के साथ, हमारे साथ, अब क्या सिर्फ उनके खिलाफ सिविल केस होना ही ठीक है? क्या हम उनके खिलाफ क्रिमिनल केस नहीं कर सकते? क्योंकि जब कभी भी will wasiyat को लेकर कोई क्वेश्चन आता है तो यह बोला जाता है ये तो सिविल केस का है और इसको तो सिविल कोर्ट तय करेगा कि ये wasiyat असली है या फिर नकली है। यहां पर क्रिमिनल केस करने से मना कर दिया जाता है और जो इंसान धोखाधड़ी कर रहा है, फर्जी wasiyat बना रहा है, ऐसे केस के अंदर वो तो बाद में बचकर निकल जाता है।
अब इसी संदर्भ में एक काफी बड़ी judgement है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, डिस्प्ले पर केस टाइटल है श्रीमती वनीथा वर्सेस, जो प्रेजेंट केस में भी यहां पर पिटिशनर है, versus state of Karnataka and others, जो प्रेजेंट केस में रिस्पोंडेंट है। ध्यान दीजिएगा, इसका क्रिमिनल पिटीशन नंबर है double five double two of two thousand and twenty four और 5 जुलाई साल 2024 की ऑनरेबल कर्नाटका हाई कोर्ट की हमारी ये judgement है। तो इससे आप ये भी अंदाजा लगा सकते हैं कि judgement आपको The Legal Chamber में हमेशा लेटेस्ट ही देखने को मिलेगी। इसके अलावा हर टॉपिक को डिटेल में जाकर क्लियर किया जाएगा सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में, ताकि आप ज्यादा बेहतर तरीके से उन डिफिकल्ट लीगल और लॉ टर्म्स को बड़ी इजीली समझ पाए। अब एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दें कि आखिरकार ऑनरेबल कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहां पर क्या क्लियर किया। देखिएगा दोस्तों डिस्प्ले पर, ऑनरेबल कर्नाटका हाई कोर्ट ने प्रेजेंट केस में एक चीटिंग के केस को क्वैश यानी कि खत्म करने के लिए मना कर दिया, जो एक मां और बेटे के अगेंस्ट में फाइल किया गया था। एलिगेशन ये थे कि उन्होंने यहां पर प्रॉपर्टी का मालिकाना हक पाने के लिए यहां पर कुछ फर्जी दस्तावेज तैयार किए। देखिए लिखा है फैब्रिकेटिंग डॉक्यूमेंट्स तैयार किए। तो यहां पर जो हमारे ऑनरेबल सिंगल जज की जो बेंच थी, जस्टिस एम नरसम्मा, उन्होंने उस पिटीशन को डिसमिस किया जहां पर इस केस को क्वाश यानी कि खत्म करने के लिए बोला गया था। इन्होंने बोला कि यहां पर ऐसा कोई भी कानून नहीं है जो सिर्फ यही बोल दे कि अगर केस सिविल नेचर का है तो वहां पर जो क्राइम किया है उसको हम छुपा लें। जी नहीं, अगर कोई क्राइम हुआ है तो उसके अकॉर्डिंगली भी वहां पर प्रोसीडिंग की जाएगी। प्रेजेंट केस में भी यही हुआ, will wasiyat फैब्रिकेटेड तरीके से तैयार की गई थी, तो ऑनरेबल कर्नाटका हाई कोर्ट ने बोला कि देखो भाई, will wasiyat जेन्युइन है या नहीं है वो हमारा सिविल कोर्ट तय करेगा, पर अगर वहां पर कोई फैब्रिकेटिंग यानी कि फर्जी दस्तावेज तैयार हुए हैं, will wasiyat फर्जी तरीके से तैयार की गई है, तो इसका मतलब यह नहीं कि उसके ऊपर क्रिमिनल केस नहीं होगा। वो सिविल नेचर है विल को डिसाइड करना, पर अगर कोई फर्जी wasiyat है तो क्रिमिनल कार्रवाई उसके खिलाफ तब भी की जाएगी। तो यहां पर दो काफी बड़ी judgement लेकर आए हूं आप लोगों के लिए उस केस के लिए जहां पर किसी ने कोई धोखाधड़ी या फर्जी wasiyat बनाकर या तो अपना नाम चढ़वा लिया है या फिर चढ़वाने की कोशिश कर रहा है, तो वहां पर आप समझ गए कि Mutation में नाम आने से कोई ओनर नहीं बनेगा, और अगर कोई ऐसी धोखाधड़ी कर रहा है तो आप उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करा सकेंगे दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो के अंदर मिली जानकारी आप लोगों के लिए बेहद ज्यादा लाभदायक साबित होगी। अगर वीडियो में मिली जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और comment जरूर कीजिएगा। वीडियो से जुड़ा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे comment सेक्शन में भी लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग रोजाना हर लेटेस्ट अपडेट से खुद को अप टू डेट रखना चाहते हैं तो The Legal Chamber को तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन आप जरूर दबा दें।